Hi, so in this video I am going to talk about few pointers which no one is going to talk to you on any platform, जिनलिए आप मिस कर जाते हैं। पॉइंटर्स क्या क्या हैं, वीडियो को लास्ट तक देखना बहुत हेल्प करेगा। पहला तो जो सब कुछ बताते हैं मैं आपको क्विक बता देता हूँ। <coughs> What things you should carry to the CAT centre. One, आपका कैट एडमिट कार्ड होना चाहिए जिसमें आपका फोटो, सेम फोटो फिक्स होनी चाहिए। आपको ये लेके जाना है, आपको एक फोटो आईडी लेके जाना है, और तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपको खुद को लेके जाना है ऑन द टाइम। जो भी स्लॉट है उस स्लॉट के स्लॉट टाइमिंग पे आपको वहां पहुंचना है। आप देखोगे ये न्यूज बहुत बार आएगा कि मैं लेट हो गया, मैं टेस्ट सेंटर दे नहीं पाया, मैं टेस्ट सेंटर पहुंच नहीं पाया। तो आपको खुद को वहां पे पहुंचाना है along with the admit card, along with the your I card, और बाकी चीजें आपको ले नहीं जानी है। अगर आप ले भी जाते हो तो वहां पे आप अरेंज करके अच्छे से रख लेना, बहुत कुछ नहीं है। क्या मैं अंगूठी पहन सकता हूँ? तो आप अंगूठी पहन के भी जा सकते हो। इसके ऊपर हो सकता है वो टेप लगा दे या आपको बोले कि रिंग्स को खोल दो, तो आप बोलोगे रिंग मुझसे नहीं खुल सकती है, तो बोलेंगे कि कोई बात नहीं है, चलेगा। तो आपको ये लेके जाना है। Since we have few times, तो मैं आपसे बोलूंगा कि आपको खुद को लेके जाना है तो आप हेल्दी बन के जाना, ट्राई करना अगर हो सकता है तो। अगर आप बीमार हो तो भी पॉजिटिव होके जाना। अब यहाँ पे बात आती है स्लॉट वन मॉर्निंग में है, एग्जाम्स दिया, खत्म हो गई। क्या मुझे स्लॉट वन की एनालिसिस देखनी चाहिए अगर मैं स्लॉट टू और स्लॉट थ्री में हूं? क्या मुझे स्लॉट टू की एनालिसिस देखनी चाहिए, स्लॉट वन की एनालिसिस देखनी चाहिए अगर मैं स्लॉट थ्री में हूं? तो मैं आपसे ये बोलना चाहता हूं, obviously must see the analysis, the quick analysis. Question देखने से कोई फायदा नहीं है, must see the quick analysis of slot one and slot two अगर आप देखते हो तो, बिकॉज मैंने देखा है लास्ट थ्री फोर ईयर से कुछ ना कुछ हिंट मिल जाते हैं, हाउ टू अटेम्प्ट पेपर्स समझ में आ जाता है। तो आप प्लीज अगर आपका स्लॉट टू है और स्लॉट थ्री है तो ऑथेंटिक चैनल के थ्रू आप क्विक एनालिसिस देखना, बैठ के लंबे लॉन्ग एक डेढ़ घंटे के वीडियोस नहीं देखने हैं। सिक्सटी सेकंड नाइन्टी सेकंड का कुछ एनालिसिस आया उसे देखना, उससे कुछ लर्निंग लेना, आप उसको देखना, ये करना अगर आपका स्लॉट टू और स्लॉट थ्री है। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ, कैट में जब आप कैट सेंटर पे जाओगे तो आपको सबसे पहले नोटिस जो आपका मिलेगा, मतलब जब आप स्क्रीन पे बैठोगे तो उसमें नोटिफिकेशन या इंफॉर्मेशन जो होगी उसमें आपको डीएनडी साइन करना होगा, डू नॉट डिस्क्लोज एग्रीमेंट पे टिक करना होगा कि आप जब तक कैट कमेटी रिलीज नहीं करती है क्वेश्चंस तब तक आप क्वेश्चंस को रिलीज नहीं कर सकते हो। आप किसी भी तरीके से in any of the platform आप क्वेश्चंस को नहीं बता सकते हो। तो होता क्या है कि कैट जब आप एग्जाम देके निकलते हो तो मीडिया या यूट्यूब इन्फ्लुएंसर या यूट्यूब चैनल माइक लेके बस पहुंच जाएंगे, बताओ कि कैट कैसा था। तो आप अपने ज्ञान को उनको दे सकते हो कि कैट में इतने क्वेश्चंस आए थे, इतने क्वेश्चन थे, दिस दिस दिस, बट आप क्वेश्चन डिस्कस नहीं करोगे किसी भी ओपन मीडिया platform पे, किसी भी ओपन platform पे। हाँ, आप क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हो क्लोज WhatsApp ग्रुप जहां पे आप ट्रस्ट करते हो, क्योंकि अगर आप पकड़े गए क्वेश्चन को डिस्कस करते समय और आपके साथ CAT कमेटी को ऐसा लगता है कि आपने क्वेश्चन लीक किया है, इवन आपका स्लॉट 1, स्लॉट 2 और स्लॉट 3 में डिफरेंट क्वेश्चंस होते हैं, बट आप क्वेश्चंस को लीक नहीं कर सकते हो, आप क्वेश्चन डिस्कस नहीं कर सकते हो, आपके Candidature पे क्वेश्चन उठ सकता है, Candidature कैंसिल की जा सकती है, 2 लैक्स का फाइन हो सकता है या कुछ मंथ की सजा हो सकती है, या तीनों हो सकता है। तो मैं आपसे बताता हूं कि आप कभी भी किसी भी ओपन platform पे अगर आप कैंडिडेट्स हो तो क्वेश्चन डिस्कस नहीं करोगे। हाँ, टीचर्स लाइक अदर्स, हम लोग कभी-कभी क्वेश्चंस ओपन platform पे डिस्कस करते हैं क्योंकि हमें कमिटी से कोई बहुत ज़्यादा इशू होता नहीं है, बट मैं भी अवॉइड करता हूं जब तक कि CAT क्वेश्चंस न दे दे, सेम क्वेश्चन हम लोग डिस्कस नहीं करते हैं। तो आपको भी ओपन platform पे सेम क्वेश्चन डिस्कस नहीं करना है। तो CAT के पहले CAT सेंटर पे पहुंच जाना, आराम से पेपर देना। CAT is a set of 3 exams, quant, L R D L और वर्बल। किसी भी ऑर्डर में हो, हमें अपना बेस्ट देना है। कुछ भी सरप्राइज हो, हमें मान के रखना है कि उसमें हमें बेस्ट देने की कोशिश करनी है। जैसे लास्ट ईयर सरप्राइज था, ऑडमैन आउट नहीं था, फीलर्स आ गया था, स्लॉट 1 को थोड़ी प्रॉब्लम हुई थी, बट हमें कोई पंगा नहीं होता है। हम ये मान के चलेंगे कि CAT सरप्राइज से भरा हुआ है, अपना बेस्ट देंगे। उसके बाद एनालिसिस हम अगर देख सकते हैं, अगर मैं स्लॉट 2 और स्लॉट 3 तो क्विक एनालिसिस देख लेंगे, बट उस एनालिसिस में ओपन पार्टिसिपेशन से हम बचेंगे कि ये क्वेश्चंस आए थे, ये क्वेश्चंस आए थे, हम उससे बचेंगे और अपना बेस्ट देंगे। और कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट कर देना, या अगर आप मुझसे कनेक्ट हो तो मुझसे बात करना। मैं ट्राई कर रहा हूँ अपना बेस्ट देने का, आप ट्राई करो अपना बेस्ट देने का। अच्छे से जाओ, हेल्दी मूड में जाओ, पानी कम पीना क्योंकि उससे नेचुरल कॉल ज़्यादा आते हैं, खाना नॉर्मल खाना, मॉर्निंग स्लॉट है तो उठ जाना एंड CAT पे पहुंचना, CAT देना। CAT में कितने मार्क्स आएंगे, अगर CAT टफ होगा और आप ठीक ठाक क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो तो भी आपके बहुत अच्छे परसेंटाइल बनते हैं। CAT अगर ईजी होगा तो ऑब्वियसली आप अच्छे अटेम्प्ट कर ही जाओगे। तो सोचना नहीं है, CAT सबका अच्छा जाता है, बुरा किसी का नहीं जाता है। ओनली ये होती है कि किसी के कम परसेंटाइल आते हैं, किसी के ज़्यादा परसेंटाइल आते हैं। आप ज़्यादा मार्क्स की तरफ फेस करने में अपने एक्यूरेसीज को बर्बाद मत करना। एक्यूरेसी से कभी भी स्केल्ड स्कोर में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता है। हमें अपना बेस्ट देना है, आप दो अपना बेस्ट। एनालिसिस देख सकते हो, देखना चाहिए। और एट द लास्ट में फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ओपन platform पे क्वेश्चन शेयर करने से बचना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।